subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप ही का अपने YouTube चैनल हाई टेकिनफो में तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस परका अपने Android मुबाइल फॉन को convert कर सकते एक laptop में दोस्तों Android मुबाइल फॉन को laptop में convert करने से मेरा मतलब है कि आप अपने Android मुबाइल फॉन में laptop की तरह ही Windows operating system run करा सकते हैं और laptop में आप जो जो काम करते हैं वो सभी काम अब आप अपने Android मुबाइल फॉन में भी कर पाएंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में बताए जाने वाली ट्रेक बहुत ही ज़्यादा simple और easy है मैं आशा करता हूँ आज के वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आएगी और वीडियो का के प्रोसेट करने से पहले मैं आप सभी से request करता हूँ कि अगर आपने हमारी YouTube चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी अभी हमारी YouTube चैनल को सब्स तो दोस्तो अपने Android mobile phone में Windows operating system रन कराने के लिए सबसे पहले आपको अपने mobile phone के Play Store पर जाना है और यहाँ पर आपको एक application डाउलोड करना है अप्रिकेशन को नाम है Limbo PC Emulator और दोस्तो आप इस application के rating देख सकते है इस Play Store में इस application को 4.2 स्टार दिया गया है दोस्तो इस application के ड एक की मदब से अप डाइयक्ती लिए 애 squish को डाउलोड करसकते हैं अबको चेंज लोग इस्ट्रक्चन को पुरा पड़ लेने के बाद आपको okay पर क्लिख करना होगा अब दोस्ता आपको वीडियो डिस्क्प्शन में जाना है वीडियो डिस्क्प्शन में एक लिंक दे होआ है उस लिंक को आपको कॉपी करके अपने मोबाईल फॉन के वेब ब्राऊजर में पेश्ट करके सर्च कर लेना है अब आपको लॉगिन करना होगा अपनी Google के ID से उसके बाद यहाँ पर आप एक download का आइकन देख पाएंगे उसे download का आइकन पर आपको प्लिक कर लेना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 207MB की एक जिस फाई यहाँ पर download हो रही है Zip File successfully download हो जाने के बाद आपको File Manager या फिर File Explorer ओपन करना है अपने मोबाइल फॉन में अब आपको Storage में जाकर download folder को ओपन करना होगा अब दोस्तों यहाँ पर आप एक File देख पाएंगे जिसका नाम है win95.resip अब आपको इस File को Extract करना है Limbo folder में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Limbo folder में File Extract हो रही है अब दोस्तों आपको Limbo application को open करना है जो application हमने सबसे पहले download किया था अब दोस्तों यहाँ पर आपको अब दोस्तों आपको RAM memory चेंज करना होगा RAM memory में आप 512MB सेलेक्ट कर लिज़े अब आपको ब्राउस करना है Limbo folder Limbo folder open होने के बार आपको Win95 folder को open करना है अब दोस्तों आपको user interface के drop-down में आपको VNC सेलेक्ट कर लिना है दोस्तों आपको सभी steps को same-to-same follow करना होगा जैसे मैंने आपको दिखाया अगर आप कोबी step miss करेंगे तो आप अपने mobile phone में Windows operating system रन नहीं कर पाएंगे तो आप same-to-same सभी steps को follow कीजिए अब दोस्तों आपके mobile phone में Windows को load होने में थोड़ा time लगेगा तो आपको यहापे थोड़ा wait करना होगा अब आप देख सकते हैं Microsoft Windows XP professional का logo हमारे सामने आ गया है अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा Android mobile phone बिल्कुल किसी Windows laptop या फिर computer की तरह यहाँ पर start हो रहा है अब आप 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 स्बस्धाओ आप आप स्बस्धाब आप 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 बाल बाल अजय कर दो कि कर दो हुआ है झाल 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 प्लीज दोस्तों आज के वीडियो आप सभी के लिए ज़रू होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज आप इस वीडियो के लाइक और अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों अगर आपके कोई भी फजाव है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप इस वीडियो के नीचे लिए के कॉमेंट सेक्षिन में अपने वैलेबल कॉमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी कभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको इस वीडियो के नीचे लिए लाल के सब्सक्राइब कर बटन को अभी कभी दबा देना है और आप सब्सक्राइब कर निक बाद आप बैल आइकन को वीडियों दबाद दीजेगे ताकि सबसे पहले आप वीडियों देख सकें तो दोस्तों नमस्कार